नमस्ते, मैं रफ़ीक सुलेमान हूं और आप क्लाउड Simplified देख रहे हैं। नमस्ते सभी को और क्लाउड प्रैक्टिशनर एक्सप्रेस के एक और पाठ में आपका स्वागत है। और इस पाठ में हम aws outpost की व्याख्या करेंगे। बहुत सरलता से aws चौकी क्या है? सबसे पहले चौकी एक परिवार है, एक पूर्णतः प्रबंधित समाधान जो आपके परिसर और आपके भौतिक डेटा केंद्र तक aws अवसंरचना प्रदान कर रहा है। और चूंकि यह एक परिवार है, यह परिवार एक रैक यूनिट सर्वर में या दो रैक यूनिट सर्वर में आ सकता है या यह इस तरह एक पूर्ण रैक में आ सकता है। तो यह एक चौकी का उदाहरण है, ये एक रैक है और ये रैक, इस रैक की खूबसूरती यह है कि ये पूर्व कॉन्फ़िगर किया हुआ आता है, ये पूर्व केबल युक्त आता है। तो आपके पास सब कुछ है, आपको बस इतना करना है कि आप इस रैक को नेटवर्क से और पावर से कनेक्ट करें और आप इसे अपने aws cloud के विस्तार के रूप में देखेंगे। तो यह चौकी आपको विस्तार करने की अनुमति देगी और हमारे पास मौजूद मूल सेवाओं को आपके डेटा सेंटर के अंदर आपके भौतिक Outposts पर चलाएगी। इसलिए चौकियों के लिए वे कार्यभार और उपकरणों का समर्थन करते हैं और यहां कीवर्ड को कम विलंबता पहुंच की आवश्यकता है। तो उस तरह के अनुप्रयोगों के लिए जहां अगर मैंने इस एप्लीकेशन को क्लाउड पर होस्ट किया है तो ये थोड़ी उच्च विलंबता और देरी की पेशकश कर रहा है। और उदाहरण के लिए मेरा एप्लीकेशन बहुत ही विलंबता और देरी के प्रति संवेदनशील है, इसीलिए मैं चौकियों के बारे में सोच सकता हूं। इसीलिए मैं अपने बुनियादी ढांचे को अपने अंतिम उपयोगकर्ताओं के बहुत करीब रख सकता हूं, उदाहरण के लिए बहुत कम विलंबता पहुंच प्रदान करने के लिए। और तब परिभाषा के अनुसार चौकी एक पूरी तरह से प्रबंधित बुनियादी ढांचा है, जिसका मतलब है कि मुझे रैकिंग और स्टैकिंग करने की आवश्यकता नहीं है, केबल बिछाने और टैगिंग और फिर नेटवर्किंग, रूटिंग और स्विचिंग को कॉन्फ़िगर करें और फिर वर्चुअलाइजेशन शुरू करें। चौकियों के बारे में सुंदरता, चौकियां पूरी तरह से पूर्व केबल युक्त, पूर्व कॉन्फ़िगर करके पूरी तरह से प्रबंधित होती हैं। आपको बस इसे बिजली से कनेक्ट करना है और इसे इंटरनेट से कनेक्ट करना है और हमेशा इसे एक विस्तार के रूप में सोचना है। और ये एक हाइब्रिड क्लाउड का उदाहरण हो सकता है जहां आपके डेटा का एक हिस्सा aws cloud पर हो सकता है और आपके वर्कलोड का एक और हिस्सा या आपका एप्लीकेशन स्थानीय रूप से आपके Outposts पर चल रहा है, फिर से कम विलंबता प्रदान करने के लिए। अनुप्रयोग की वे विलंबता और विलंब संवेदनशील हैं। इसके साथ ही हम इस पाठ के अंत पर आते हैं। मुझे आशा है कि अब तक चौकियों की अवधारणा स्पष्ट हो गई होगी। देखने और अगले वीडियो में देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।